नमस्कार दोस्तों मेरे पाम रिडिंग चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आई आस तिरप्रण वर्स के पुरुसके पाम का एनालेसस करेंगे इनके सवालों का जबाब करेंगे तो सरपर्थम इनके सवालों को सुनेंगे फिर एक करके इनके सवालों का उतर करेंग उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमाई चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किरपय करके चानल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आकन को प्रस कर दें ताकि लेटस नोटिफिकेशन आपको मिल जाए तो चलिए शुरू करते हैं इनका कोशन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये जौब में है आगे स्वास्त के विशे में और आगी की जिंदगी के विशे में ये जानना चाहते है तो निश्यंत रहिए आपके सारे ही कोशन को कवर किया जाएगा वीडियो के माद्यम से तो वीडियो काफी महतपूर देखें, सीखें, समझें तो सबसे पहली और महतपूर चीज इस वीडियो के माद्यम से मैं बताना चाहूँगा बहुत कम हतेली पड़ ऐसी अवस्था देखने को बिलती है कि बिणा किसी प्रकार की राहू रेखा के हतेली मतलब इनके हाथ पर ना तो निमनस्तर ये राहू रेखा है ना उच्चस्तर ये राहू रेखा है ना मध्यमस्तर ये राहू रेखा है इसका मतलब ये होता है कि ना तो बहुत कम तकलीफ देने वाली राहू रेखा है ना बहुत मीडियम में तकलीफ देने वाली राहू रेखा है ना बहुत जादा तकलीफ देने वाली राहू रेखा है तो बहुत ही कम अतली पर ऐसी अवस्था देखने को बिलती है ऐसे विक्तियों पर रहती ईश्वर की असीम कृपा इन लोग के जिंदगी बड़ी मस्त खत तरणाग भी जाती इसमें किसी परकार का संदे नहीं है तो वीडियो को बारी की से समझना है और अगर आपके इतली पर ऐसे योग बढ़े होंगे तो आपकी जिंदगी भी बहुती अराम से कट जानी है प्रॉब्लम्स हर एक के जिंदगी पर आता है लेकिन उस प्रॉब्लम वह उसको solution दो दिन में मिल गया पांच दिन में मिल गया तो इससे बड़ी achievement क्या ही हो सकती है ये बताइए आप कुछ नहीं हो सकती तो वस चीजों को समझना है तो आज की वीडियो में इसी विशेप मैं चर्चा करूँगा इन लोग के जिंदगी बड़ी अच्छी करती है पॉस्टिप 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 भी रहती है और शुरुवाती दौर से दीरे दीरे आगे बढ़ते बढ़ते जिंदगी पर एक अच्छे मुकाम तक जरूर से पहुंच जाते हैं इसमें कोई प्रकार का संदेह नहीं है तो आए सबसे पहले इनकी पॉस्टिप चुर्ण आपकी हेसे में प्राफ़लम को दरशात इसको भी बताऊंगा वे, और स्ट्रांग आपकी हर्ट लाइन और यहां पर से विश्टो योग का फॉर्मेशन मतलब इसके फड़ को भी बताया जागा आगे चलके तो यह इनकी पॉस्टिव वह स्थाएं थी और एक बुद्र एकासी बन रही है फिलार इसमें अभी कोई ज़्यादा स्ट्रेंथ नहीं है तो इसके रिगारिंग भूत ज़्यादा इफेक्ट तो मैं नहीं देख पा रहा लेकिर यहां पर से थोरी सी साइड इफेक्ट आती है वो भी बताऊंगा मैं और यहां पर से कोई परकार के विपार के तो योग नहीं बन रहे है तो अतली पर जानदार अवस्ता सबसे महतपूर्ण बात जो मैं बता रहा था कि राहू रेखा आपकी ये जो कट सोती है ना आपके जीवन रेखा पड़ इसको कहते है राहू रे इसमें कोई विशेस अपस्टेगल नहीं है इससे बड़ी बात और क्या ही हो सकती है जिंदगी पड़ कुछ नहीं हो सकती इससे बड़ी बात मतलब आपको इश्वर का सोते जागते बैठते उठते खाते पीते सुक्रिया करना चाहिए ये मैं बोल रहा हूं आज आपको मत बहुती उम्दा अवस्था आपके दले पर मौचूद है तो पहली पॉस्टिवीटी तो ये थी अब नेगटिव चीज़ों के तरह बात करता हूं तो देखिए आपकी बुद्ध फिंगर है छोटी तो विक्ती को 28 वर्सों तक निर्णा लेने में परशानी होती है तो यहा आपके हितेसी नहीं होते आपका बैक बाइटिंग करते आपका टांग खिचने की हमेशा ही वो प्रियास करते ये एक नेगटिव चीज़ों में या रही है और राहूरे का है तो नहीं तो फिर नेगटिविटी है नहीं यहां पर से थोरी सी बुद्ध रेकाल की टूटी ट कर लूँगा बागी ये उपाय तो बहुत लावकारी है कि अपना खुद का आप केर करो ये बहुत जरूरी है इसमें कोई डाउट नहीं तो स्वास्त के प्रपस पे जो मैं आपको बता रहा हूं वो यहां पर से थोड़ी स्टमेक संबंधी प्रावलम हा उसी को लेके सारी प्रावलम्स आपके जिन्दगी पर जिन्रेट होगी तो कहीं न कि उसका केर आप करे तो चीजे नॉर्मल रहेगी आपकी लाइफ पर ज्यादा परिशान नहीं होंगे आप अब इस सेकेंड वन अगर मैं बात कर लो आप आग एक जिन्दगी को लेके तो मैंने एक चीज त कमाते हैं कोई कम कमाते हैं तो इसमें इतना सोचने की बात नहीं है आपको लेकिन ये लोग पॉस्टिव में ही रहते हैं अभी चलते हैं जीवन रेखा पर वहां से चीजों को असपास रूप से क्लियर करूंगा तो देखें यहाँ पर से आपकी बचपन से जिन्दगी को क दीखता है तो इस ट्रगल्स आपके टकडिबन उनीसमें साल तक तो जादा थे और यहाँ पर बाईसमें साल तक भी स्ट्रगल्स थे आपके जिन्दगी पड़ लेकिन कुस्ट्रेंगल्स नुमा किरती बनी वे थी तो डिगरी पूरा किया होगा आपने और प्रगती के यो योग ते इबन 22 में साल से ही थे, 24 में प्रगति थी, 24 में एक थी, ये एक तक्रीबन आपके 29 में साल में थी, एक तक्रीबन आपके 33 में साल में थी, एक 36 में साल में, ये कुछ प्रगति के योग थे, कोई राहूर एक हाई रहे तो अबस्टेकल नहीं था, एक आपके 49 में सा यह आपकी और यह तक्रीबन आपके 53 years में प्रगती के योग है और यह 55 में तो recently 53 years में भी कोई ने कोई achievement होना है 55 में भी होना है 55 के बाद कुछ यात्रा है बड़ी-बड़ी से आपके जिंदगी पड़े है और जिंदगी मस्त स्मूथ है और यहाँ पर से भी तक्रीबन 62 years मे continue कुछ progress line के साथ है तो व्यक्ति के तरक्की होते हैं जिंदगी के last में भी एक triangle सा बना हुआ है तो यहाँ पर से भी व्यक्ति कुछ ना कुछ प्रपर्टी में invest करते हैं और प्रपर्टी के regarding अरजन करते हैं तो यह जीबन रेका का पूर्णता विशलेशन था आपके और आ आत्राएं आपके जिंदगी पर बनी रहेगी तो यह पूर्णता जीवन रेखा के विश्य में था और एक परशन इनका छूट सा राय उसको मैं cover करता हूँ इनका परशनता स्वास्त को लेकर देखें जैसे आपकी जीवन रेखा से कोई distractions नहीं है और तो यह स्टमेक को ले जिंदगी ठीक रहेगी आपकी और अगर आगे का मैं विचार कर लूँ तो जादा कुछ विश्य परिशानी नहीं दिखरी अब कुछ AIDS के हिसाब से भी आपको प्रॉब्लम्स आती है तो basically मैं उन चीजों को बिमारिया नहीं मानता हूँ तो यहापर से इसको मैं बिमारी के तो सबसे पहले अगर मैं बात कर लूँ तो इनके अभी अतेली का विश्यलेशन सुरूओगा तो इनके देखो तो स्क्वार स्पाम है तो मध्यमेच के बाद ये लोग तरक्की को पाते हैं इसमें किसी प्रकार का संदे नहीं है उसके बाद अतेली गुलाबी है तो धन को करती ही करती है इसमें भी किसी प्रकार का डाउट नहीं है उसके बाद सारे प्लैंट्स में स्टेंथ एक गद्यदार अवस्था बनी हुई है राज्यो कारा करते लिए 65% मतलब जिन्दगी अच्छी बीती है और अच्छी बीतेगी जब से आप इंडिपेंडेंट हुए हो इंसान अंदर से थोड़े भावनात्मक या थोड़े से डड़ सकते ये कनफर्म है जो ये में देख पा रहा हूँ बाकिया आपकी तरक सकती बहुत ही अच्छी इंसान तरक के भी बहुत पूर्ण होते पूस्ट होते है और स्ट्रॉंग डिजायर्स के लाइन तो विक्ति का परचकार आ रहा है ऐसे विक्ति बड़े इमांदार होते हैं अपने जद्दगी को बड़े इमांदारी से करते हैं और बिना किसी ही मांदारी कि आतके लाइफ में कुछ भी आसिल नहीं होता हैं और यहांपर से समझदारी के लूप काफी अच्छी है तो ऐसे विक्ती भोज़ाता समझदार ये gap दरशाती है कि विक्ती पैसे खर्च होते हैं जादा ना चाहते वे भी पैसे खर्च होते हैं तो यहांपर से आप नियंतरन कर सकते हो अलाकि ये लोग फाल्तू काम में पैसे खर्चवा करने वाले नहीं होते फिर भी मैं एक आपको व्यू दे रहा हूं कि थोड़ा आप नियंतरन कर सकते है बाके स्ट्रॉंग आपकी खड़ी लाइन्स है इसका मतलब होता है कि इंसान दिल से बहुत अच्छे है दिल में किसी के परती कोई गलत बावना नहीं है और ना फालतों के सोचते है तो उरह इंट्रोवर्ण प्रसनालिटी के हैं कम बोलते हैं लोगों से कम इंट्रेक्ट करते हैं अपने सिंदगी पर मसत रहते है फिंगर लंबी है खरी है तो creative person है creativity अच्छी है और ब्रश्पती फिंगर छोटी संग की बड़ी तो विक्ती बहुंचादा ही मती और सेटरन पर बन रहा है कि इसे एक चक्र आपका ब्रश्पती पर भी एक चक्र मुझे दिखा और एक चक्र आपके सूरी पर देखो क्या गजब एकदम गजब और ये तो चक्र नहीं है तो यहाँ पर से क्या होता नहीं संग है तो यहाँ पर से तीन तीन चक्र आपके अचली पर मौझूद मतब गरूं का अच्छा फल आपको मिल पारा है आपके जिंदगी पर और ब्रश्पती फिंगर अलकी टिंड करे विक्ती में बहुत धारमी कास्ता रहती है सेटरन और सन के अटेच्मेंट है तो विक्ती बहुत ज़्यादा कैलकूलेटिव भी रहते हैं नियमत रूपस अपने जिंदगी को जीते हैं बद्ध फिंगर छोटी होने के वज़य से प्रारंबिक समय में निर्णने में परशानी थी लेकिन 28 साल के बाद निर्णने ये ये लोग सही ही ले लेते हैं और हलकी टेंड करे तो बिसनस माइंडेड है, बिसनस प्रॉस्पेक्टर से चीज़ें अच्छी समझ में आ रही हैं। और दूसरा विक्ती बिसनस माइनट होते हैं। वह चेज़ें आपने पिंगर के विशहां में अबी चलते हैं आपके प्लैनेट्स के तरह तो बरशपती यहां से दबा आप था तो विक्ती की प्रारंबिक से हमें स्ट्रेगल्स रही होगी बाकी कुछ आपके स्क्वायर्स जरूर बने वेते ये कही न कही आपके ऑथर्टी पोस्ट को दर्शाती है चत्रिस के बाद के जिंदगी आपकी काफी अच्छी रही होगी और कुछ परुपकार के लाइन्स है तो विक्ती बड़े परुपकार होते इसमें कोई डाउट नहीं है ये लाइन्स तोरे से फैमली संबंद में पाड़िवारिक संबंद में जो बहुत से लोग रहते है न उनमें किसी न किसी परकार की अनबन की ष्थिति को ये जनरेट करती है ये बहुत नॉर्मल है बाकी बरुपती आपकी अच्छी है पचीस में साड़ के बाद आपने अपने जिन्दगी पर अच्छा मुकाम देखा होगा, अच्छा हाइट पकड़ा होगा, अपने जिन्दगी को सिट करने में आप काफी ज़्यादा सामर्थ रहे होंगे, तो ब्रश्पती आपकी जबरदस्त है, यहां से दबाब है तो विक अच्छी है, दिमाग की बहुत तेज है, इंसान में बेसिक नॉलिज की कोई कमी नहीं रहती, और जबरदस्त आपकी सूरी रेखा, बनी भी एक से ज़ादा, तो विक्ती बहुत ज़दा टैलेंटेड होते हैं, और स्ट्रॉंग आपकी बड़ी भी बन रही है, तो विक्ती आपके पचास में साड़ के बाद भी कुछ प्रापटी के अपरचुनिटी आपके ज़ंदगी पर आए और आप लो और आपके लिवो लावकारी साबित हो, तो सूरी के विश्य में था, और सन मरकरी भज़दा से स्ट्रॉंग सूरी और स्ट्रॉंग बुद्ध तो विक्त पच्छी बुद्धिवेक से कारे करने वाले होते हैं, जबरदस्त बुद्धरे का इंसान भहुत ज़दा ही इंटलिजेंट है, इसमें भी कोई डाउट नहीं है, सन मरकरी का अच्छा होना ही इस चीज़ का परिचा कराता है, कि इंसान भहुत ज़दा समझदार अपने कार जमीन जदात का सुक यहां से तो आपको ज़रूर मिलता है, यहां से तो कोई आपती नहीं है, यह बात बताने में, और हेल्थ भी ठीक रहती है, अब देखो उमर का तकाजा है, कभी कबार कुछ प्राबलम्स होगे तो उसको लेकर ज़्यादा चिंता आपको नहीं करना है, औ और मंगल जितनी पूर्स्टेक, जितनी पूर्ण है, तो विक्ति का आयों भी दिरगायों रहते, इसमें भी कोई डाउट नहीं, इंसान बड़े लॉजिकल होते हैं, चंदरमा काफी अच्छी तो विक्ति के जंदगी पर पैसे की फ्लो बनी रहेगी, प्रस्नेलिटी अच्छे इंसानियत के हैं, और इनमें इंसानियत की बावना बहुत शानदार है, बाकि देखो कुछ लाइन सा आपके, इसका मतलब होता है कि इंसान की यात्राएं होती है, बेसिकली घर से दूर का उनती है, घर से दूर का वास होता है, यहाँ पर से भी अलके-लकिसी बन तो यह फिलाल इसमें इस ताकत है नि, इसके लिए मैं ज़्यदा चर्चा करूँगा नि, चदरमा अच्छी है, तो पैसिक फ्लो जिन्दगी पर अच्छी सी बढ़ी रहती, इसमें भी कोई डाउट नहीं है, फिर देखें यहाँ पर से, यह कुछ यात्रा के योग जरूर आई होगी, जो यहाँ से भी मुझे दिख रहा है, और उसके बाद का अगर मैं आपको परिचे करा हूँ न, तो आपकी जीवन रेका पर जिन्दगी के लास्प्रेड में एक ट्रेंगल और कुछ लाइन्स यहाँ बने हुए, जो चंदर से जुड़ा हुआ का या घर से शुक्र बहुत जबरदस्त है, तो जिन्दगी बहुत अच्छी बिलती है, वाई बहुत सपोटिंग होती है, शादी के बाद की भाग्यूदे होती है, जिन्दगी बहुत अच्छी बीतेती है, पाड़ी बार एक संदर अपसे भी बाते अच्छी सी चलती है, और कई न कई इंसान की personality बड़ी जबरदस्त होती है सौ के भीद में आप इनको पहसान लोगे इतनी बढ़िया इनकी personality होती है कुछ nominal stress के line थे तो यह प्रारंबिक समय में stress को दरशाते थे बागी तो vicious tension था नहीं उसके बाद stress खतमी हो गया और कुछ square से विगरा जरूर बने वे तो यह basically आपके luxury को शुक को दरशाते है जंदगी luxurious बीचती है कुछ share market में investment के योग से भी बन रहे है तो विक्ति अगर share market में invest के तो beneficial रहेगा बागी कुछ lines आपके बने में यह lines का मतलब होता है positivity शुक्र के पे यह lines आपकी positivity को दरशारी है luxury life रहती है इंसार की personality अच्छी तो होती है अगर सुक्र छेतर से जुड़ावा आपकारे करो तो आपके लिए काफी ज़ादा उम्दा रहेगा इसमें किसी परकार का doubt नहीं है और strong शुक्र तो फिर जंदगी मस्त बीत नहीं है और चनरमा इनकी मंगल भजज़ादा जबरदस्त बहुत जबरदस्त और मंगल डेखा एक देखो exactly और जीवन डेखा बज़बरदस्त है तो आयू दिरगायू यहाँ से आयू में कोई परकार का tension है नहीं बाकि nominal tensions के line है तो व्यक्ति थोड़ा बहुत चिंतासोबा आपके होता है यह lines जो है न बाकि मंगल आपका काफी अच्छा है तो इंसाट प्राक्रमी भी है luxury के proper lines बन रहे हैं तो व्यक्ति को luxury का पूर्णता साथ मिलता है इसमें भी किसी परकार का doubt नहीं है फिर चलिए आपके जीवन आपकी mind रेका पर जीवन रेका को तो पूर्णता मैंने explain कर ही दिया है mind रेका बड़ी जबरदस्ते लेकिन एक problem की age थी यहाँ पर से देखो तो इस age में है जब यहाँ पर से यह change हो रही थी तो तकरीबन आपकी मान के चलो बी 22 से लेकिन 26 वर्णत के बीच में कुछ nominal problems को यह दर्शा रही थी बाकी 12-26 के बाद over maturity level की प्राप्ती और 2-3-3 branches तो इंसान उसके बाद तो जिन्दगी बड़ी मस्त कर लेता है 26-27 तक कुछ nominal problems को यह दर्शा थी तो उसके बाद तो इंसान की over maturity level की प्राप्ती कि आपकी आयू 22 वर्णत की है आपने इतना गड़ी भी देख लिया ना कि आपको अमीर बनना है तो आपने प्रियास करना सुरू कर दिया तो मतलब कोई भी प्रकार का तकलीफ आपको बहुत समझदार बनाने के लिए enough capable है तो इसी तकलीफ की मैं बात कर रहा था कोई ना कोई मानसिक दवाब को लेके ही मैं बात कर रहा था आपके जंदगी पर तकलीबन 20 से लेके सकता है इस वर्णतों के बीच में ये चीज़े देखने को मिली होंगी बस इतना ही बात था अमारा उसके बात की माइन रेक आपकी काफी जबरदस्ते विशेश कोई दवाब था नहीं और हर्ट लाइन भी बहुत अच्छी है थोड़े emotional विक्तियां तो यहाँ पर से emotions बढ़ा रहता है बाकी हर्ट लाइन का अगर मैं विचार करो तो मोटी हर्ट लाइन है तो मोटी का क्या होता है ना इंसान बे फजूल की बातों को नहीं चलाते ये ज़ादा सोचते नहीं है और ज़ादा बात चीद भी करना पसंद नहीं करते हैं अपने काम पर ध्यान देना पसंद करते हैं और ये विश्णोयोग का फॉर्मेशन है रूटीन को फॉलो करने वाले विक्तियां बाकि बागिरे का गरबर थी तक्रीबद आपकी 22 साड़ के बाद सक्रिये थी और ये 26 साड़ के बाद ज़्यादा सक्रिये हुई है और फिर श्ट्रॉंगल आपके जिंदगी के लास्त तक है 36 के बाद भी बहुत अच्छी है तक्रीबद 34 से लेकर 36 के बीच में कुछ प्राबलम सताई होंगी आपको और उसके बाद की जिंदगी तो मस्त जिंगा लाला थी और यहापर से एक बड़ा आसे ट्रैंगल बना तो प्रापर्टी के योग थे लेकिन एक योग बन रहे है आपके 50 साड़ के बाद तो 50 के बाद प्रापर्टी के अच्छे आसार है बागी एक फ बुद्धरेका के तरब तो बुद्धरेकाल की टूटी टूटी है यह थोड़ी पेट की परशानी को इंडिकेट करती है तो यहाँ से मैं केर करने का पूरा-पूरा सजेशन देता हूं बाकि मोटी है तो यहाँ पर से क्या होता है बिजनस के लिए तो मैं अच्छे योग नहीं मानूंगा और सटन खर्चे के भी योग बनेंगे मांके एक हल्का समर्णी ट्रेंगल बनाया तो यहाँ पर से कुछ पैसे जमा करने वाले होते हो दूसरे आपके धन बंडाल भी है तो ऐसे विक्ति पैसे सेव करने वाले होते है बस स्वास्त को लेके पेट को लेके प्रबाबित रहते है तो अगर आप प्रापरली केर करने के आपको आवशकता है आपके हास से कोई व्रिहत पैमाने पर स्वास्त प्राब्लम के योग नहीं थे तो यह थाणिके तलिका पुर्णता विश्लेशन अगर आपको मारा ये विडियो पसंद आया लाइक कर दे कम कानकारी पाना चाहते हैं हमारा वोट्स अपना डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ले कि आप संपर्द कर सकते हैं धन्यवाद